हेलो एवरीवन, एक बार आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Sanskrit Point पर। कादंबरी कथामुखम से संबंधित हम प्रश्नों से पहले ही वीडियो बना चुके हैं। आज जो हम कर रहे हैं, आज हम कर रहे हैं कादंबरी शुकनासोपदेश पर महत्वपूर्ण प्रश्न। चलिए तो प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न हमारा, किस प्रकार का व्यक्ति उपदेश देने का पात्र होता है? ज्ञानी, पठनशील, प्रौढ़ या फिर सांसारिक विषयास्वाद से रहित? सांसारिक विषयास्वाद से रहित जो व्यक्ति है वो उपदेश देने का पात्र होता है। यहाँ पे क्या तात्पर्य है उनका? ये नहीं है कि ज्ञानी ना हो वो व्यक्ति और ना ही पठनशील हो, ऐसे व्यक्तियों को उपदेश नहीं देने चाहिए। उनके कहने का तात्पर्य है कि सांसारिक विषयों से जो रहित है, अर्थात जिसको उनसे कोई संबंधित, उनसे कोई आस्वाद नहीं है, इस प्रकार का व्यक्ति क्या होता है, उपदेश देने का पात्र होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शुकनासोपदेश विहित है तारापीड़ के लिए, चंद्रापीड़ के लिए, महाश्वेता के लिए या फिर शुकदेव के लिए? किसके लिए विहित है? चंद्रापीड़ के लिए। क्योंकि क्या होता है, जो शुकनास मंत्री हैं वो उपदेश दे रहे हैं किसको? चंद्रापीड़ को, क्योंकि वो राजकुमार है, राजा बनने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चंद्रापीड़ को राज्याभिषेक पर उपदेश देता है कौन? उपदेश देता है तारापीड़, शुकनास, वैशंपायन या जाबाली? कौन उपदेश दे रहा है उसको? शुकनास। ये भी आप याद रखिएगा कि किस चीज, किस अवसर पर उसको उपदेश दिए जा रहे हैं, राज्याभिषेक के अवसर पर उसको उपदेश दिए जा रहे हैं। किसको? चंद्रापीड़ को। और दे कौन रहा है? शुकनास। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। लब्ध अपि खलु दुखेन परिपाल्यते किसका कथन है? शुकनासोपदेश में वर्णित जो एक कथन है, सूक्ति भी कह सकते हैं, यह किसकी है? शुकनास की है, चंद्रापीड़ का कथन है, तारापीड़ का या फिर विलासवती का कथन है? क्या कहने हैं? लब्ध अपि खलु दुखेन परिपाल्यते, अर्थात लब्ध अपि प्राप्त होने पर भी दुख ही देती है, अर्थात दुखों से ही हमारा सामना कराती है। कौन है और कौन है ये तो बात अलग है, ऐसी लक्ष्मी है, बट उन्होंने पूछा है कि ये किसका कथन है, तो किसका कथन है ये? शुकनास का कथन है, क्योंकि वही चंद्रापीड़ को उपदेश दे रहे हैं। तो वो अपने उपदेशों में लक्ष्मी के बारे में कुछ बता रहे हैं, तो उसमें कह रहे हैं कि प्राप्त होने पर भी ये हमें दुखी देती है। कौन? लक्ष्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुकनास के उपदेश के पश्चात प्रसन्न हृदय वाला राजा कहाँ गया? कहाँ गए थे जो प्रसन्न हृदय वाले राजा थे? राज दरबार में, उद्यान में, अपने भवन में, वन में। कहाँ गए? अपने भवन में।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजतंत्र शासन परंपरा में उपदेश दिए जाते हैं। किस प्रकार के उपदेश दिए जाते हैं? विवाह संस्कार के अवसर पर, राज्य अभिषेक के अवसर पर, विद्योपार्जन के अवसर पर या फिर वानप्रस्थ जाने के अवसर पर? जो कि राजतंत्र शासन व्यवस्था है उससे जो संबंधित उपदेश हैं, पूछ रहे हैं कि कब दिए जाते हैं, तो कब दिए जाते हैं? राज्य अभिषेक के अवसर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके गुण दोषों का वर्णन शुकनास ने किया है? किसके गुण दोषों का वर्णन कर रहे हैं? राजा के, युवराज के, लक्ष्मी के या प्रजा के? किसके गुण दोषों का वर्णन कर रहे हैं? लक्ष्मी के। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सूक्तियां भी हैं इससे, जो कि वो लक्ष्मी के बारे में बता रहे हैं कि लक्ष्मी ने, लक्ष्मी ऐसी है, ऐसी है और ऐसी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुकनासोपदेश कादंबरी का अंश किसके द्वारा रचित है? उसके द्वारा नहीं है, यहाँ पर होगा मिस टाइपिंग है, किसके द्वारा रचित है? सुबंधु, दंडी, अंबिकादत्त व्यास, बाणभट्ट। अगर आपने पूर्व वाली वीडियो देखी है तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, वैसे भी ये किसके द्वारा रचित है? बाणभट्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुकनासोपदेश में किसे अविनयों का घर नहीं कहा गया है? अप्रतिम रूपत्व अर्थात अत्यधिक सुंदरता होना, अभिनव यौवनत्व, यौवन हमारा अभिनव नया नया यौवन, और गर्भेशत्व या फिर ऐश्वर्य तिमिर अंधत्व। किसको कहा गया है अविनयों का घर वो नहीं है? किसको कहा गया है? ऐश्वर्य तिमिर अंधत्व को कहा गया है कि यह अभिनय अविनयों का घर नहीं है, बाकी ये सब हैं। नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट है शुकनासोपदेश में मंत्री कौन है? शुकनास, हारित, जाबाली या शुक? कौन है? शुकनासोपदेश में मंत्री शुकनास है। नेक्स्ट बच्चे, जाबाली और हरित जो करेक्टर हैं वो तो हमारे किसके हैं? कादंबरी कथामुख के करेक्टर हैं, तो वो शुकनासोपदेश में कहाँ से आएंगे? ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिना जल वाला स्नान कौन सा है? धूप स्नान, मंत्र स्नान, मानसिक स्नान या फिर गुरु उपदेश रूपी स्नान? सिंपल सा क्वेश्चन है, गुरु उपदेश रूपी स्नान। मंत्र और गुरु में एक बार को आप कंफ्यूज हो सकते हैं, धूप स्नान और मानसिक स्नान तो नहीं कहेंगे, तो आपको याद रखना है किस प्रकार का स्नान है, बिना जल वाला स्नान, गुरु उपदेश रूपी स्नान। शुकनास किस राजा का प्रधान अमात्य है? दशरथ, राम, तारापीड़ या चंद्रापीड़? अमात्य से तात्पर्य होता है मंत्री, तो पूछ रहे हैं किस राजा का प्रधान अमात्य है, किस राजा का मंत्री है? तारापीड़ का। और तारापीड़ का पुत्र कौन है? चंद्रापीड़। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पुरुषोत्तम अपि खल जनप्रिया यह उक्ति किसके लिए प्रयुक्त है?
चंडाल कन्या के लिए, कादंबरी के लिए, महाश्वेता के लिए, लक्ष्मी के लिए। किसके लिए कही गई है कि पुरुषों में उत्तम कौन है? विष्णु भगवान के प्रति आसक्त होते हुए भी खल जन प्रिया, अर्थात दूसरों के प्रति उसका क्या रहता है? दुर्जनों को भी वो चाहती है, जो कि सज्जन नहीं है, दुर्जन है। विष्णु भगवान तो पुरुषों में उत्तम है, उनके प्रति आसक्ति होने के बावजूद भी वो दुर्जनों को चाहती है। प्रिया, दुर्जनों को चाहती है, अर्थात उन्हें प्रिय है उसको दुर्जन। तो किस के लिए, के लिए है ये? लक्ष्मी के लिए प्रयुक्त की गई है ये लाइन कि लक्ष्मी कैसी होती है? लक्ष्मी को कहा गया है ना, विष्णु विष्णु भगवान की पत्नी है कौन? लक्ष्मी। तो इसलिए कह रहे हैं कि उनमें आसक्ति होने के बावजूद भी वो जो दुर्जन है उनको चाहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुकनासोपदेश की विषय वस्तु में निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है? कौन सम्मिलित नहीं है? युवा अवस्था जन्य विकार, लक्ष्मी मद, उत्तराधिकारी के प्रति लापरवाही या फिर ऐश्वर्य संबंधी दोष। इनमें से क्या है जो अगर आपने शुकनासोपदेश का सारांश पढ़ा है तो उसमें आपको पता होगा कि उन, उस सारांश में इनमें से क्या नहीं है। उत्तर सही होगा हमारा, उत्तराधिकारी के प्रति लापरवाही से संबंधित उन्होंने कुछ भी नहीं बताया है उसमें। युवावस्था जन्य विकार भी है, लक्ष्मी मद भी है और ऐश्वर्य संबंधी दोष भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्मी के द्वारा कालकूट ने क्या ग्रहण किया है? कालकूट से उसने क्या ग्रहण किया है? चंचलता, मोहन शक्ति, रागता या वक्रता, ये सभी उन्होंने किसी ना किसी चीज से ग्रहण की हैं। उन्होंने बताया है कि जब समुद्र मंथन हुआ है, उसमें से जो आ, कौन निकली है, बाद में लक्ष्मी निकली है, तो उसमें समुद्र मंथन के कारण उसमें सबसे थोड़ा थोड़ा सा ग्रहण कर लिया है। तो अब पूछ रहे हैं कि कालकूट के द्वारा उसने क्या ग्रहण किया है? मोहन शक्ति उसने ग्रहण की है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। लक्ष्मी मद कैसा होता है? मदिरा पान के समान, विष पान के समान, शीघ्र विनाशी या फिर अंतिम अवस्था में भी नष्ट न होने वाला? किस प्रकार का मद है लक्ष्मी मद? अंतिम अवस्था में भी नष्ट न होने वाला है। अर्थात अगर हम वृद्धावस्था में भी है और हमें लक्ष्मी का मद है तो वो समाप्त नहीं होगा, मरणोपरांत ही वो समाप्त होगा। नेक्स्ट पर देखते हैं। नेक्स्ट और हमारा आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। राज्य विश्वविकार तंद्रा प्रदा है। उनके कहने का तात्पर्य है कि राज्य रूपी जो हमारा विष है, उस विष के विकार से उत्पन्न जो तंद्रा है वो प्रदान करती है। क्या प्रदान करती है भाई? जो ऐसा हमारा विष विकार उत्पन्न हो जाता है वो कौन प्रदान करती है? राजलक्ष्मी, सरस्वती, युवावस्था या सुंदरता? राजलक्ष्मी। करते हैं आपको सभी प्रश्न अच्छे समझ में आ गए होंगे। कोई भी परेशानी हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चलिए फिर नई वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और अपने परीक्षाओं की तैयारी करते रहिए। हमसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।